हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आप सभी का स्वागत है यूपी के खूबसूरत शहर रायबरेली में और आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और होली के त्यौहार में ये बहुत ही ख़ास रेसिपी मानी जाती है। ये हर घर में गुझिया बनती हैं तो वही हम लोग मिलकर बना रहे हैं सभी लोग। तो ये देखिए, यहाँ हम लोगों की बातें भी हो रही हैं और साथ में गुझिया भी बन रही हैं। तो ये बहुत ही इसमें टाइम लगता है, गुझिया बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो जितने ज़्यादा लोग रहते हैं उतना अच्छा लगता है, नहीं तो फिर अगर एक दो लोग रहते हैं तो फिर बहुत टाइम लग जाता है। तो ये देखिए, सब बच्चे भी जुटे हैं बनाने में और हम लोग भी ये देख बना रहे हैं। और ये देखिए, बच्चों को तो बहुत आनंद आता है बनाने में, क्यों ही ना ये थक जाएं, लेकिन ये लगे रहते हैं तो मदद भी मिल जाती है, क्योंकि बच्चे अगर नहीं मदद करते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसलिए बच्चे भी मदद करते हैं। तो ये देखिए, ये बेलती जा रही हैं, तो बच्चे बेल रहे हैं और हम और अम्मा दोनों लोग ऐसे भर देते हैं गुझिया को, तो जल्दी हो जाएगा। तो थोड़ी थोड़ी गुझिया बेलते जा रहे हैं और तलते जा रहे हैं। तो ये हमारे यहाँ यूपी में ये सबसे पहले समो बनते हैं, तो दो समो बनाए हैं होली में और सबसे पहले वही निकाले जाते हैं, उसके बाद ही गुझिया निकलती हैं। तो जो गुझिया बन गई थी उनको पहले तल लेती हूँ, नहीं तो फिर सूख जाती हैं तो फिर फूटने लगती हैं। तो इसलिए जितनी बन गई थी उतने पहले तल लेंगे और बाकी की अभी बन रही हैं। और गुझी सबसे मेहनत का काम रहता है गुझियों को तलना, क्योंकि ये पलटती नहीं है। एक तरफ से पलटो तो दूसरी तरफ फिर वापस से वही साइड में हो जाती हैं, क्योंकि इनको तलने में सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है। तो ये देखिए पक गई हैं। तो इनको पकने में इनको लगभग डेढ़ से दो मिनट लगे हैं और धीमी आंच में पकाइए, बहुत अच्छे से पक जाती हैं। तो ये बस तलने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, बाकी इसमें टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए जितनी बनी थी वो सारी गुझिया मैंने इस तरह से तल लिया है। तो बस इनको ज़्यादा टाइम बना के मत रखिए, बस थोड़ी थोड़ी बनाते जाइए और तलते जाइए, नहीं तो फिर सूख जाती हैं तो फूटने लगती हैं। तो ये देखिए इतनी सारी गुझिया बन के तैयार हो गई हैं और आप लोग भी आ जाइए होली में गुझिया खाने। तो गुझिया बन के तैयार हैं और मिलते हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।